कि है फ्रेंड्स बोटी चैनल में आपका स्वागत है आज हम यहां वीडियो में ढिलाई बनाना बताएंगे यहांपर मिने प्ले और चिकन फेबरिक हमने हन्arken हाफ मेंटाफ मीटर लिया है और चिकन हमरें हाफ में लिया है तो चली एससे बिनाना हम सुरू करते हैं तो सबसे पहले हम फ्रॉक का फ्रंट पार्ट कट करेंगे इसके लिए फेबरी को इस तरह फॉल्ड किया है टोप पार्ट की लेंद हमने लिया है थर्टी निचिस सोल्डर की चोड़ाई हम लेंगे 5.5 इचिस और यहां से निचे आम होल की लेंद लेंगे 6 इचिस चेस्ट की चोड़ाई हमने लिया है 8.5 इचिस और कमर की चोड़ाई हम लेंगे 7.5 इचिस दोनों पॉइंट को मिलाते हुए लाइन ड्रो कर लेंगे आम होल में हल्का सा राउंड सेप देते हुए ड्रो करेंगे और इससे हम कट कर लेंगे अब इसकी नेक की चोड़ाई लेंगे 7.2 इचिस और नेक की लेंद हम लेंगे 5.5 इचिस राउंड सेप देते हुए ड्रो करेंगे और इससे हम कट करेंगे आम होल में हल्का सा राउंड से देते हुए कट करेंगे अब इससे नपकी नेट फेबरिक हम कट करेंगे तो यहां पर मैंने चिकर नेट फेबरिक लिया है इसके उपर हम यह फ्रंड का टोप पार्ट रखेंगे और इससे एजेटिंग कट कर लेंगे फ्रंट पाट का दो लेयर हमने इस तरह कट कर लिये है अब हम बेक पार्ट कट करेंगे बेक पार्ट के लिए हमने इस तरह का पीस लिया है जिसकी लैंद है 80 इस और इसकी चोड़ाए हमने लिया है 27 इस अब यहां पर मैंने फ्रंट का टोप पार्ट लिया है इसके राइट साइड इस नेट पार्ट को रखेंगे यह दोनो लेयर को अच्छे से मिलाएंगे अच्छे से मिलाने के बाद नेक पे और दोनो तरफ आम होल में हम सिलाए लगाएंगे सिलाए लगाके नेक पे हम हलके हलके नोचेस लगाएंगे और इसे हम राइट साइड टन कर लेंगे इस तरह हमने राइट साइड कर लिया है अब दोनो लेयर को सिलाए लगाके अटेज कर लेंगे अब बेक पार्ट का टोप पार्ट हमने लिया है इसके उपर की बुडर पे हमें सिलाए लगानी है इस तरह हमने उपर की बुडर पे सिलाए लगा दी है अब यहाँ पर हम elastic attach करेंगे इस तरह की बारी plastic हमने लिए जिसकी length हमने लिया है 14 इचिस अब यहाँ पर हम mark करेंगे उपर इस बुडर पर एक elastic attach होगा इसके नीचे हम 1.5 मीच पर mark करेंगे इस तरह mark करके इस पर हमें elastic attach करनी है सभी elastic हमने इस तरह रखा है और इस तरह elastic को कीच के हमें सीला लगानी है इस तरह खिच के इस तरह बेक पार्ट हमने रेडी कर लिया है इस तरह की इलास्टिक हमने attach कर लिया है अब हम बोटम पार्ट अब हमने बोटम पार्ट लिया है जिसकी लेंद्ध हमने लिया है 25 इचिस और चोड़ा हमने लिया है 37 इचिस उपर की बोटर पे हमें बड़े नमबर वाली सिलाई लगानी है तो दोनों लेयर पे हमने उपर बड़े नमबर वाली सिलाई लगा दी है अब यहां पे एक धागी को हमें अलग करना है और इस तरह खीच के गेधरिंग बनाए ना है दोनों लेयर में हमें इस तरह की गेधरिंग बनानी है यह देखिए हमने बोटम पार्ट में उपर की तरफ गेधरिंग बना ली है इसे हम टोप पार्ट के साथ अटेज करेंगे अब यहां पर मैंने स्ट्रीप ली है जिसके चोड़ा हमने लिया है फौर इंचीस और लेंध हमने लिए है 20 इचीस चोड़ा है इतनी ही लेंध हमें लेनी है अब इस श्ट्रीप के सेंटर में हमें दुसरी स्ट्रीप अटेज़ करनी है जिसकी चोड़ा हमने वानी चीज लिया है इसे दूनों तरब को बॉडर को फोल्ड करते हुए सिलाए लगाके अटेज़ करना है फ्रण पार्ट हमने लिया है इसके नीचे करना है उपर की बुडर को हलका सब फोल्ड करेंगे और सीलाई लगाएंगे तो इस तरह हमने फ्रंट पार्ट में इस ट्रिप अटेज कर ली है यह हुआ हमारा फ्रंट का पार्ट और यह बेक पार्ट अब इसके साथ हम बोटम पार्ट अटेज करेंगे ट्रोप बोटम को हम अटेज कर लेंगे इस तरह ट्रोप पार्ट को उटा रखते हुए सीलाई लगाएंगे बेक पार्ट को भी हम इसी तरह अटेज कर लेंगे ट्रोप बोटम को हमने अटेज कर लिया है अब यहां पर हम स्ट्रीप अटेज करेंगे इसके लिए हमने इस तर है थ्री इचिस कि इस तरह दोनों कि स्ट्रीप को मिलाते हुए दोनों तरफ हम सिलय लगाएंगे कि सिलय लगाने के बाद इसे हम राइट साइड टर्ण कर लेंगे कि दोनों स्ट्रीप की लैंद हमने से वनीचीस लिया है अब इस फ्रांट पार्ट के सुलडर के साथ अटेज करना है आप इसके बाद इससे प्रटेज करके इसराइट साइड टर्न करेंगे और लिए बेक पार्ट के साथ इससे अटेज करेंगे अब बेल्ट के लिए हमने यहां पर इस तरह के दो स्ट्रीप ली है जिसकी चोड़ा है 4 इचीस और लेंद्ध हमने लिया है 22 इचीस इसे इस तरह टू फॉल्ड करेंगे और यहां से लेके यहां तक हम सीलाय लगाएंगे दोनों स्ट्रीप में हमें इसी तरह सीले लगा कि इस राइच साइड टर्न कर लेंगे तो यह देखिए हमने इस तरह दोनों स्ट्रीप को राइच साइड टर्न कर लिया है अब दोनों बेल्ट को हमें बेक पाट के कममर में हमें इससे अटेज करना है दोनों तरफ के बोडर पे अब फ्रंट और बेक पार्ट को मिलाते हुए हम फिटिंग करेंगे दोनों लेयर को अच्छे से मिलाएंगे और दोनों तरफ वा नीच का मारजन रखते हुए नीचे तक सिलाय लगाएंगे इसके बाद नीचे की बोडर को रोग साइड टू फोर्ड करते हुए सिलाय लगाएंगे तो इस तरह मैंने इस फ्रोग को राइड साइड टर्न कर लिया है अब फ्रांट पार्ट में हमें दो स्ट्रीप अटेज करनी है नीची बोटम पार्ट में नीचे की बोडर पर इस तरह हमने वानी चोड़ी स्ट्रीप ली है इससे इस तरह दोनों बोडर को फोल्ड करते हुए इस साइज की स्ट्रीप बनाके यहां पर अटेज करनी है फृन्ट में हमने इस तरह फ्लावर अटेच्च किया हूआ है और आम होल में नेट फिब्रिक अटेच गई है पर निच्च की तरफ तरह की स्ट्रीफ राउंड सिप में हमने अटेच्च किया हूआ है इसके साथ हमारा डिजाइन और फ्रॉक रेलि हो चुका है यदि यह डिजाइन आपको अच्छी लगी हो था हमारी वीडियो को लाइक करें, सेर करें आप सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी जरू क्लिक करेंगा ताके आने वाले नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सकें थेंक्स पर रोचिंग झाले वीडियो करें आपको मिल सकें और आपको मिल सकें झाले चनūक करेंगा आपको मिल सकें बुलर मिल आपको मिल मृब इल आपको मिल सकें अंपको मिल सकें झाल झाल